Welcome to my channel Bollywood Baatein. दोस्तों, जब मैंने सुना था कि संजय दत्त की बायोपिक बन रही है तो मुझे ये बात काफी हास्यपद लगी थी कि ऐसे कौन से बड़े कारनामे संजय दत्त ने किए कि उनकी बायोपिक बन रही है। फिर मुझे याद आया कि पब्लिक को क्या चाहिए, सिर्फ एंटरटेनमेंट। और हमारे संजू बाबा की लाइफ के हर किस्सों में एंटरटेनमेंट ही तो है। लेकिन काश संजय दत्त ने ये सोचा होता कि बायोपिक मेरी नहीं, मेरे पिता सुनील दत्त साहब की बननी चाहिए। सुनील दत्त एक ऐसे इंसान जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी सिर्फ दर्द ही झेला था। एक ऐसे इंसान जो जिंदगी के कई इम्तिहान से गुजरे और हर इम्तिहान में जीते, लेकिन ऊपर वाला भी बार बार उनके इम्तिहान लेता रहा। काश संजय दत्त अपने पिता सुनील दत्त के संघर्ष को, उनके इम्तिहान को फिल्मी पर्दे पर उतारने की कोशिश करते तो मैं उन्हें जिंदगी भर सलाम करता। लेकिन संजू बाबा को अपने पिता के संघर्ष से ज्यादा उन्होंने जिंदगी में कितनी अयाशियां की है वो दिखाना ज्यादा जरूरी समझा। सुनील दत्त जिनका फिल्मी सफर तो काफी शानदार रहा, लेकिन असल जिंदगी काफी दर्द भरी रही। फिल्म मुझे जीने दो के डाकू के दमदार रोल से अपने अभिनय का लोहा मनवाने वाले, चाहे मदर इंडिया का बिरजू हो या पड़ोसन का भोला, भिन्न भिन्न तरह के किरदारों को सुनील दत्त जी ने अपने शानदार अभिनय से इन पात्रों को जीवंत कर दिया था। फिल्म मदर इंडिया की शूटिंग के दौरान नरगिस जी को एक असली हीरो बनकर आग से बचाया। उनकी बहादुरी ने नरगिस जी का दिल जीत लिया। दोनों ने प्रेम विवाह किया। उन दोनों के प्रेम की निशानी है बेटा संजय दत्त और बेटी प्रिया दत्त। लेकिन अफसोस नरगिस दत्त ज्यादा जी नहीं पाए, उन्हें कैंसर जैसी गंभीर बीमारी ने वक्त से पहले हमसे छीन लिया। लेकिन सुनील दत्त की नरगिस से सच्ची मोहब्बत थी, यही वजह थी कि उन्होंने नरगिस के जाने के बाद कभी किसी और औरत के बारे में सोचा भी नहीं। इतना ही नहीं, नरगिस की याद में उन्होंने कैंसर का अस्पताल मुंबई में बनाया ताकि किसी गरीब की जान इस गंभीर बीमारी से जान ना जाए। वही बात करें संजय दत्त की तो उनकी पहली पत्नी ऋचा शर्मा, जिन्होंने कुछ फिल्मों में काम भी किया था, जिन्हें ब्रेन ट्यूमर जैसी गंभीर बीमारी थी, जिसकी वजह से वो भी वक्त से पहले चल बसी, जिनसे संजय दत्त को एक बेटी भी है। जहां सुनील दत्त ने नरगिस के देहांत के बाद उनके बिना पूरी जिंदगी अकेले बिता दी, वही संजय दत्त जब बीमार पत्नी अमेरिका में इलाज करा रही थी, वो यहाँ कई लड़कियों के साथ अयाशियां कर रहे थे। कितना फक्र है दोनों पिता पुत्रों में। लेकिन फिर भी बायोपिक संजय दत्त की बनी, सुनील दत्त की नहीं। पहले पत्नी की बीमारी से लड़े, फिर बहू की बीमारी से लड़े। संजय दत्त जब नशे से ग्रस्त, नशे के आदी बन गए थे, उन्हें किसी तरह सुधारा। बॉलीवुड में उनको लॉन्च किया फिल्म रॉकी से। किसी तरह सब कुछ ठीक ठाक लग रहा था तो फिर संजय दत्त का ए के फोर्टी गन का विवाद हुआ। संजय दत्त पर आतंकवादियों से रिश्तों के इल्जाम भी लगे और उन्हें जेल भी हुई। लेकिन पिता सुनील दत्त ने यहाँ भी हर मुश्किलों को चुनौती को लेते हुआ एक योद्धा की तरह लड़े। हर हालतों का सामना करते हुए उन्होंने संजय दत्त को इन आरोपों से बारी कराया।
क्या कुछ नहीं किया sunildutt ने Sanjay Dutt को जेल से छुड़ाने के लिए। लेकिन फिर भी Sanjay Dutt ने ये नहीं सोचा कि क्यों ना उनके पापा के इस संघर्ष भरे जीवन की बायोपिक बनाई जाए। लेकिन नहीं, उन्हें तो खुद को बेकसूर दिखने के लिए उनकी बायोपिक को बनाना जरूरी था। बड़े अफसोस की बात है कि sanju film के निर्माताओं ने भी Sanjay Dutt की जगह sunildutt के संघर्ष पर फिल्म बनाने की क्यों नहीं सोची। खैर, अब तो काफी समय हो चुका है फिल्म sanju को बनकर, तो क्या अब भी Sanjay Dutt अपने पिता पर फिल्म नहीं बना सकते? पैसों की कमी तो नहीं है उनके पास। पिता sunildutt ने अपनी पत्नी और Sanjay Dutt की मां के नाम पर गरीबों के लिए अस्पताल बनाया, लेकिन क्या बेटा Sanjay Dutt अपने पिता के जीवन संघर्ष पर आधारित एक फिल्म नहीं बना सकता? एक बेटा होने के नाते एक बार तो अपने पिता के बारे में सोचे। एक महान इंसान sunildutt, जिनका पूरा जीवन संघर्ष से भरा रहा, क्या उनके संघर्ष, उनके महान कार्यों पर एक फिल्म नहीं बननी चाहिए? जरूर बननी चाहिए। दोस्तों, आप लोग क्या सोचते हैं, बायोपिक Sanjay Dutt की बननी चाहिए थी या sunildutt जी की? कमेंट्स में जरूर बताएं और मेरे इस वीडियो को इतना शेयर करें कि काश कोई फिल्म निर्माता ही मेरी इस बात पे गौर करे और एक महान अभिनेता, एक महान इंसान और एक महान शख्सियत sunildutt जी पर बायोपिक बनाने की जरूर सोचे। आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। सो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल Bollywood Baatein को सब्सक्राइब जरूर करें। टेक केयर दोस्तों। मेरी तरफ से मेरा ये वीडियो एक छोटी सी श्रद्धांजलि sunildutt साहब को।